जिनको लाइफ में लगता है इमरजेंसी फंड चाहिए तो उसका नंबर है एट नाइन सेवन, इसको थंब के नीचे लिखना है, ठीक है?
अगर अर्जेंटली कुछ पैसा चाहिए।
यस, एक लाख, एक करोड़, ये सब दे सकता है। शाहरुख खान जी अपनी हर गाड़ी का नंबर जीरो पाँच सौ पचपन लेते हैं,
हम्म।
आप चेक कर लो नेट के ऊपर। सुपर स्ट्रॉन्ग नंबर जो है Numerology में वो तीन ही है, पाँच, एक और छः। उसके बाद जो अगला नंबर आता है वो आता है तीन।
तो दोस्तों स्वागत है आपका एक और मज़ेदार एपिसोड में, क्योंकि आप हमारे जो एपिसोड होते हैं ऑकल्ट साइंस से रिलेटेड उन एपिसोड्स को बहुत ज़्यादा प्यार देते हो और आपका मन करता है नई नई चीज़ें सीखने का, जानने का। तो हमारा भी फ़र्ज़ बनता है कि हम अच्छे अच्छे एक्सपर्ट्स को लेकर आएँ, एक्सपीरियंस लोगों को लेकर आएँ, जो लोग हमारे शो पर आते हैं उनके भी टीचर्स को लेकर आएँ। तो उसीलिए आज हमारे साथ है दिल्ली के बहुत एक्सपीरियंस्ड और सटीक और बढ़िया न्यूमेरोलॉजिस्ट Sanddeep Bajaj सर।
जय गुरु जी।
जय गुरुजी सर, जय गुरुजी।
स्वागत है सर आपका।
Thank you dear.
Sir कैसे हो आप?
बहुत बढ़िया मेरे भाई, बहुत बढ़िया, सब गुरु जी की ब्लेसिंग्स है।
<laughs>
सर अभी आप ऑफ कैमरा बता रहे थे कि आप एक न्यूमरोलॉजिस्ट एक्सपर्ट हैं और पांच तरीके होते हैं Numerology के, तो थोड़ा आप इसको कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन करो क्योंकि हमें काफ़ी कम पता है, ऊपर ऊपर से पता है, और आपकी क्या एक्सपर्टीज है वो भी बताओ।
जी डियर। देखो है क्या कि सब कुछ इंडिया से ही गया है। इंडिया जननी है इन सब ऑकल्ट साइंसेस की। आज से दस हज़ार साल पहले या पंद्रह हज़ार साल पहले जो हमारे पूर्वज थे उन्होंने इसके ऊपर वर्किंग करी और उन्होंने उसका रिजल्ट हमें डिजायर्ड रिजल्ट देना स्टार्ट करा। सबसे पहले आई वैदिक Numerology, उसके बाद जो आई वो कहीं ना कहीं पे आई चाइनीज Numerology. चाइना वाले भी लेके हम इंडिया से ही गए थे। देन उसके बाद और एडवांस वर्जन जो आया वो आया प्रोनोलॉजी, उसके बाद एक आई पाइथागोरस, उसके बाद एक साथ साथ बीच में आई थी कबाला सिस्टम। तो ये पांच तरह की चीज़ें हैं जो मार्केट में अवेलेबल हैं।
अच्छा,
बट होता क्या है कि कौन सी बेस्ट है इसको हम कभी डिफाइन नहीं कर पाएंगे। जो बच्चा जहां से पढ़ के आएगा, भैया मेरी विद्या सबसे बढ़िया है, कोई विद्या में कमी तो है ही नहीं, और हम भी नहीं कहते कि कोई किसी विद्या में कमी है, नहीं, किसी विद्या में कोई कमी नहीं है। सबसे पहले तो मैं थैंक्स करना चाहूँगा अपने गुरु का। मेरे गुरु के आशीर्वाद की वजह से ही मैं आज आप दोनों भाइयों के पास, तीनों भाइयों के पास बैठा हूँ। My guru name is Arvind Sood sir, जिन्होंने मुझे इस विद्या का आशीर्वाद दिया था।
वाह,
2011 में मैंने उनसे ये विद्या सीखी थी, जिसको हम लोग कहते हैं चलेडियन Numerology.
चैलेडियन,
चलेडियन Numerology इसमें क्या है कि हम डेट ऑफ बर्थ को लेते हैं और डेट ऑफ बर्थ को लेने के बाद वहाँ से हम पूरा लोशो ग्रिड बनाते हैं, जिसको हम न्यूमेरोस्कोप भी कहते हैं।
ठीक है।
कौन-कौन से नंबर हैं, किस ढंग के नंबर हैं, वो सब उसके अंदर आ जाते हैं। मान लीजिए आज की डेट जो है दैट इज टेंथ फरवरी 2024, तो ये पूरी डेट को हमें देखना है।
2024।
बहुत लोग ऐसे करते हैं कि 19 को हटा दिया, 20 को हटा दिया, नहीं, ये कभी नहीं करना। जो प्रॉपर डेट ऑफ बर्थ है वो ऐसे ही चलेगी, टेंथ फरवरी 2024।
ओके,
तो इसमें एक ड्राइवर होता है, एक कंडक्टर होता है, और ये वर्ड्स भी जो हैं वो अरविंद सूद सर ने ही ईजाद किए थे।
ओके।
अरविंद सूद सर 2000 से पढ़ाते आ रहे हैं और अब तक करीब करीब पैंतीस हज़ार से ऊपर स्टूडेंट पढ़ा चुके हैं, और मैं भी जो है उन्हीं का प्रोडक्ट हूँ।
अच्छा।
ओके।
और बहुत कम लोग मार्केट में होंगे जो अपने गुरु का नाम लेते हैं। बिना गुरु के आशीर्वाद के आप कोई काम नहीं कर सकते हो। तो मैं दिल से कहता हूँ, मैं आज जो भी कुछ हूँ only because of Arvind Sood sir, जिन्होंने इतनी अच्छी विद्या का आशीर्वाद दिया। आज वो विद्या मेरे को पता नहीं कहाँ से कहाँ ले गई है। तो हर डेट ऑफ बर्थ में दो फैक्टर रहेंगे ही रहेंगे, एक होगा मूलांक, एक होगा भाग्यांक, एक होगा ड्राइवर, एक होगा कंडक्टर। तो आज जैसे 10 तारीख है, 10 तारीख को हमने एडअप किया तो वो आया टोटल 1, तो ये हो गया हमारा ड्राइवर। और अगर हम सारी डेट ऑफ बर्थ को एडअप करते हैं तो टोटल आएगा 2, वो हो गया हमारा कंडक्टर। तो ऐसे ही हर डेट ऑफ बर्थ के अंदर हम निकाल सकते हैं।
ओके।
मेरी डेट ऑफ बर्थ है सेवनटीन्थ नवंबर 1971, ठीक है। 17 को एडअप किया तो आया 8 और पूरी डेट ऑफ बर्थ को टोटल किया तो 28 का 1 आया। जब भी Numerology को हम लेंगे तो उसको हम सिंगल डिजिट पे लेके जाएंगे और नंबर जो होते हैं वो 9 ही होते हैं, 1 से लेके 9 तक।
ओके।
इसमें 81 कॉम्बिनेशन पूरे के पूरे होते हैं, because 9 multiply by 9 is equal to 81, तो 81 ही कॉम्बिनेशन है। अगर मैं Astrology में जाता हूं तो Astrology में कम से कम सवा दो लाख से कम कॉम्बिनेशन नहीं है, उससे ऊपर ही है।
बाप रे।
तो कहाँ तक याद करोगे? ये तो एक छोटी सी ऐसी विद्या है जिसको अगर आपने ठीक ढंग से अपनी लाइफ में सीख लिया तो पता नहीं कितना कुछ आप लाइफ में चेंजेस लेके आ सकते हो।
हम्म।
शुरू शुरू में जो ये विद्या थी ये ज़्यादातर क्या कहती थी कि अमीरों के पास रह गई या फिल्म स्टार के पास रह गई, या जितने भी अच्छे अच्छे बहुत बड़े बड़े लोग थे उन्होंने इसको अपना बना रखा था। All credit goes to Arvind Sood sir, उन्होंने इसको प्रॉपर पूरा समझाया, पूरा इसकी गाइडेंस दी। पिछले 12 साल से जो मैंने वर्किंग करी है इसके ऊपर, उसका पूरा रिजल्ट आया है और वो रिजल्ट इतना ज़बरदस्त आया कुछ कहने की बात नहीं।
ओ।
सर जैसे आपने अभी बताया कि हम ड्राइवर, कंडक्टर, मूलांक और ये सब कैलकुलेट कर सकते हैं अगर आपको डीओबी पता है, बट बहुत से लोग हैं जिनको डीओबी नहीं पता, जैसे हमारे पेरेंट्स, ग्रैंड पेरेंट्स, उनकी नहीं पता, तो उस केस में अगर आपके पास क्लाइंट आते हैं तो आप क्या करते हैं फिर?
नहीं पता। उनके लिए 4 चीज़ें बिल्कुल फिक्स्ड हैं, उनकी नेम की स्पेलिंग, उनके सिग्नेचर, उनका अकाउंट नंबर, उनका मोबाइल नंबर। हम जब भी सपोर्ट देंगे इन 4 चीज़ों से देंगे। ये चारों चीज़ें हम उनकी नंबर 5 पे ले जाएंगे। Numerology का सबसे बेहतरीन, सबसे आशीर्वाद देने वाला नंबर है नंबर 5। और दुख की बात क्या है कि 85% लोगों के पास ये 5 का अंक होता ही नहीं है और ये छुपाया गया है सबसे।
अच्छा।
कि हमें उजागर ही नहीं करना।
तो पाँच मतलब कि कोई फिफ्थ डेट पे बॉर्न हुआ है वो?
पाँच, फोर्टीन, ट्वेंटी थ्री, पंद्रह या पच्चीस। फिर उसके बाद मई का महीना, वो भी पाँच आ गया। Fifty five, sixty five, seventy five, eighty five, ninety five, five, fifteen, अगला ट्वेंटी फाइव आने वाला है साल। तो देखो जो बच्चा उसे पैदा होगा लक्की होगा।
अच्छा सर, फाइव नंबर तो पहली बार सुना है हमने, क्योंकि अब तक हमने एक सुना था कि वो लीडर्स का नंबर होता है, नाइन सुना था कि वो स्पिरिचुअल नंबर होता है, बट फाइव का तो पता ही नहीं था सर।
Yes yes. Five base of numerology है।
अच्छा।
जैसे अगर आपने सुना हो वास्तु के अंदर होता है एक ब्रह्म स्थान, तो ये पांच जो है उसी न्यूमेरोस्कोप का ब्रह्म स्थान है।
ओके।
ये सबको एनर्जी दे सकता है। पांच नंबर जो है वो रिप्रेजेंट करता है मरकरी को, और मरकरी जो है वो सूर्य का पुत्र है, सबसे नज़दीक बैठा हुआ। अगर हम सोलर सिस्टम में भी देखें तो सन के बाद सबसे पहला प्लैनेट कौन सा आता है? मरकरी।
मरकरी।
वो मरकरी ही सारी कुछ चीज़ों का आशीर्वाद दे रहा है सबको, और हमसे छुपा के रखा गया है। जिस दिन से मैंने इस चीज़ को समझा, मैंने कोशिश करी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मैं अपडेट कर सकूं, उनको इसके बारे में नॉलेज दे सकूं।
तो सर लोग फिर इसको प्रमोट क्यों नहीं करते हैं? ऐसे न्यूमरोलॉजिस्ट हमारे पास भी आएगा आज तक किसी ने इससे
भाई उनकी दुकानदारी छिन जाएगी ना। एक आदमी जो मेरे जैसा आदमी है, जो कह रहा है कि मेरे जैसे पता नहीं कितने भाई बहन दुखी थे। चलो और थोड़ी इसको और आगे बताता हूं। जिनकी भी डेट ऑफ बर्थ दो चार आठ है, जिनका भी मूलांक दो चार आठ है, चाहे ड्राइवर हो चाहे कंडक्टर हो, उनकी लाइफ में भगवान ने भर भर के भर भर के भर भर के दुख तकलीफ दी है।
अच्छा।
हिटलर, अगर डेट ऑफ बर्थ चेक करोगे दो नंबर, दाऊद इब्राहिम आठ चार, आठ भी आ गया, चार भी आ गया, किम जोंग चार आठ।
अच्छा।
आप जितने भी देखोगे, जितने भी मार्केट के अंदर आपके पास डेट ऑफ बर्थ अवेलेबल है और वो कहीं ना कहीं पे करप्ट लोग हैं। और सुनो इससे आगे, अगर किसी का नेम के स्पेलिंग चार पे आते हैं तो उसको जेल यात्रा हो सकती है। ये 99% है। नीरव मोदी नेम के स्पेलिंग चार पे, दाऊद इब्राहिम नेम के स्पेलिंग चार पे, तुम्हारा हर्षद मेहता नेम के स्पेलिंग चार पे। तो ये जितने भी लोग हैं, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं जिनके भी नेम के स्पेलिंग गलती से चार पे, अभिषेक बच्चन के भी नेम के स्पेलिंग 49 के फोर पे आते थे।
अच्छा।
अभी 2020 में उसने नेम के स्पेलिंग चेंज की है, अभिषेक ए बच्चन, और उस दिन से उसको अवार्ड मिलने स्टार्ट हो गए।
ये बात तो है सर। और सर जैसे आप फिफ्टीन बोल रहे हो या ट्वेंटी फाइव तो उस टाइम के जैसे वो तो सात हो गया और छः हो गया अगर वो करें तो फाइव का इम्पैक्ट भी आता है उन पे।
ये अभी चेंज किया उसने। वो भी आशीर्वाद आ रहा है, सिक्स का भी आशीर्वाद आ रहा है। अगर कोई बच्चा पंद्रह तारीख को पैदा हुआ है तो एक का भी आशीर्वाद आ रहा है, पांच का भी आशीर्वाद आ रहा है और सिक्स का भी आशीर्वाद आ रहा है।
अच्छा तीनों नंबर्स इम्पैक्ट होंगे उस पर ये तो पता ही नहीं था हमें लगता था कि छः नंबर है तो फिर छः के ही होंगे या सात है तो सात के ही होते हैं।
तीनों नंबर इफेक्ट होंगे। और पंद्रह तारीख, बिल्कुल पंद्रह तारीख सबसे बढ़िया डेट ऑफ बर्थ है उन्नीस के बाद।
किसी भी महीने में अगर किसी को डिलीवरी करवानी है तो 19 तारीख सबसे बढ़िया डेट होती है डिलीवरी करवाने के लिए। उसके बाद अगर कोई डेट है तो वो है 15 तारीख, क्योंकि 15 तारीख में एक भी आ गया, पाँच भी आ गया और छः भी आ गया।
अच्छा, ये किसी भी मंथ के में हो सकता?
किसी भी मंथ में हो सकता है, किसी भी मंथ में।
ओ।
उसके अंदर तीनों चीज़ों का आपको आशीर्वाद मिलेगा। और जितनी अच्छी डेट ऑफ बर्थ, जैसे मान लो कोई पैदा होता है सिर्फ अकेले छः तारीख को, तो उसको छः का ही आशीर्वाद आ रहा है। लेकिन पंद्रह में क्या हुआ, एक का भी ब्लेसिंग्स आ रही है, पांच की भी ब्लेसिंग्स आ रही है और छः की भी ब्लेसिंग्स आ रही है।
अच्छा।
फिर उसके अंदर एक चीज़ आती है रिपीट नंबर्स, वो और ख़तरनाक है। अगर आप अमिताभ बच्चन जी की डेट ऑफ बर्थ देखें तो उसमें उनके पास पांच बारी वन आ रहा है, ग्यारह अक्टूबर 1942, उसमें पांच बारी वन आ रहा है। अगर आप ओशो रजनीश जी की डेट ऑफ बर्थ देखें, उनके पास छः बारी वन आ रहा था। दिलीप कुमार जी के पास छः बारी वन आ रहा था। इंदिरा गांधी के पास छः बारी वन आ रहा था और आपके इस भाई के पास भी छः बारी वन आ रहा है।
अच्छा।
तभी मैं आज आपके पास पहुंच पाया, वही छः वन मुझे आपके पास लेके आए।
अरे वाह।
क्योंकि कोई भी नंबर अगर आ रहा है उसकी फ्रीक्वेंसी समझनी है, वही सारा का सारा खेल देगा। अब मान लो कोई बच्चा पैदा हुआ है 29 दिसंबर 2022 को, उसका ड्राइवर भी टू होगा, कंडक्टर भी टू होगा, और उसकी ग्रिड में सात बारी दो आ रहा है। और ऐसा बच्चा जो है वो पूर्णमासी की रात को और अमावस्या की रात को अपने माँ बाप को सोने नहीं देगा।
क्या करेगा?
सात बारी टू माइंड की पावर को सुपर स्ट्रॉन्ग कर देता है, वो बच्चा सारी रात रोता रहेगा, क्योंकि मून जो है उसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है।
अच्छा।
जितने नंबर की फ्रीक्वेंसी बढ़ती जाएगी वो उतनी टेंशन देता जाएगा। तभी कहते हैं हर नंबर जोड़े में एक्सीलेंट है, जैसे कि double one, double two, double three, double four, double five, double six, double seven, double eight, double nine, इतना ही अच्छा होता है।
अच्छा।
ओके, इससे ज़्यादा हो गया तो?
यस, फ्रीक्वेंसी बिगड़ गई। कहते हैं ना अति हर चीज की बुरी होती है, ये वो कहानी है।
हम्म। ओके सर, अ, चलो आपने आज नया नंबर तो बताया ही पाँच नंबर के बारे में, बट एक बहुत ऐसा नंबर है जिसको अनलकी माना जाता है, तेरह या तीन तिगाड़ा काम बिगाड़ा या सत्रह का खतरा। तो ऐसे ये तेरह नंबर सच में इतना अनलकी होता है?
जी।
कोई तेरह को पैदा हुआ हो या फिर तेरहवें फ्लोर जैसे कई बिल्डिंग में होते ही नहीं, किन्हीं किन्हीं में होते हैं, तो उस पर रहने वाले लोग सच में वो इम्पैक्ट देते हैं?
देखो, जिसको विश्वास है उसको उसके ऊपर पूरा का पूरा ट्रस्ट करना पड़ता है। चंडीगढ़ में सुपर कोर्ट है, वहाँ पे तेरह नंबर का कमरा ही नहीं है। ये तो मैंने तो नहीं बनाया चंडीगढ़, लेकिन जब कोर्ट बना आज से दस साल पहले, पचास साल पहले, साठ साल पहले, उन्होंने उसको हटा ही दिया।
नोएडा में तेरह
हम्म।
नहीं है, नहीं है ना।
सेक्टर नहीं है। हाँ।
तो ऐसी जो भी बड़ी बिल्डिंग बनती है उसमें उसको हटा दिया जाता है, बिकॉज तेरह नंबर जो आ रहा है वो आ रहा है राहु से, और राहु जो है अनसर्टेनिटी देता है।
हम्म। ओके।
थोड़ा इसको और ऐसे समझते हैं कि एक नंबर जो है वो सूर्य का है, दो नंबर जो है वो चंद्रमा का है, तीन नंबर जो है वो गुरु जुपिटर का है, चार नंबर जो है वो राहु का है, पाँच नंबर जो है वो बुध का है, छः नंबर जो है वो वीनस का है, सात नंबर रिप्रेजेंट केतु, आठ is Shani, now is मंगल। ये पूरा नौ नंबरों से ही सारा का सारा संसार घिरा हुआ है। उसके अंदर ही जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है या तो उससे अटैच होगी या डिटैच होगी। अब आप मान लेते हैं किसी का ड्राइवर फोर है, कंडक्टर नौ है, एज्यूम कर लेते हैं। अब उसने तेरहवां नंबर का फ्लोर ले लिया तो उसको लाइफ में वहां और टेंशनें हो जाएंगी। अब लोगों को ये भी पता नहीं है कि फ्लोर तो ले लिया, कौन सा फ्लैट नंबर लें। मान लीजिए कोई आदमी कहता है मुझे 1204 नंबर मिल रहा है, अब वो नॉर्मल क्या कैलकुलेट करेगा, one plus two plus zero plus four, कितना टोटल आया? सात।
सात।
सात आया ना। वो फ्लोर नंबर, वो फ्लैट नंबर सात नहीं है, क्योंकि ट्वेल्थ फ्लोर पे जब आप पहुंचे हो तो वहां पे चार फ्लैट थे, 1201, 1202, 1203, 1204।
हम्म।
तो आपने चार नंबर फ्लैट लिया, वो बारह को काउंट नहीं करना,
तो वो इनके उस
ओ।
लोगों को मालूम ही नहीं है।
केस में वो सिर्फ चार ही हुआ।
यस, अब वो भाई साहब फोर और नाइन वाले हैं, उनको ने फोर नंबर ले लिया और बेड़ा गर्क हो जाएगा।
अच्छा।
ये है समझने की स्टोरी जो कि छुपाई गई है जानबूझ के।
सर वैसे अगर देखा जाए, जैसे अभी बात हो रही थी तेरह नंबर की, अगर हम फ्लोर देखें बारह के बाद लिखा जाता है कि ये फोर्टीन फ्लोर है, टेक्निकली काउंट करेंगे तो वो तेरह ही है, बेशक उस पर बोर्ड लगा रखा है चौदह का, बट अगर आप कह रहे हो कि चार तेरह नंबर राहु का होता है, टेक्निकली तो वो है तो तेरह, तो उसकी एनर्जी नहीं आएगी वहाँ पे, बस हमने नंबर ही चेंज करे हैं।
हम्म, बिल्कुल तेरा ही है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। उसने क्या करा, फ्रीक्वेंसी को चेंज कर दिया डियर। आप समझो, हम कहते हैं कि जो दिख रहा है वही अपने पास अट्रैक्ट करेगा। अगर आपने वहां पे लिख के लगा दिया तेरह तो वो और बेड़ा गर्क कर देगा। उसको स्पोर्टिव कर काउंट करोगे तो वो वही आएगा, लेकिन उसको स्पोर्टिव करने के लिए उन्होंने क्या कर दिया, बारह सौ ए, तेरह तो लिखना नहीं है तो उन्होंने बारह ए लिख दिया, वो फर्क आएगा। वरना आप अगर हाई कोर्ट में चेक करोगे चंडीगढ़ के अंदर, वहां पे उन्होंने कोई कमरा बनाया नहीं था तेरह के हिसाब से, तो वो कितनी पुरानी सोच उनकी रही होगी। चाइना वाले तो कभी इसको तेरह नंबर को मानते ही नहीं है, वो ऑस्पिशियस मानते ही नहीं है उसको,
हम्म।
क्योंकि क्या है कि चार नंबर जो है वो सिर्फ राहु का है, और राहु के पास क्या है, सिर्फ हेड है, तो वो सर्टेनिटी और अनसर्टेनिटी दोनों देगा। वो कभी ये नहीं कहेगा कि भैया कंफर्म है, नहीं, हो सकता है, नहीं भी हो सकता है, ये उसका कारक है।
और सर जैसे आपने बोला कि आप आठ नंबर हैं और 2024 हमने सुना है कि बहुत ज़्यादा आठ नंबर वालों के लिए कठिन होएगा, हो ही रहा है मतलब।
होएगा।
तो मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ, आपका, आपके लिए हुआ कि आपको लग रहा है कि कठिन है या क्या?
डियर, है क्या कि ये अधूरा ज्ञान है। ये अधूरा ज्ञान क्यों है? क्योंकि मेरी डेट ऑफ बर्थ से जो पर्सनल ईयर आएगा वो मुझे मारेगा या मुझे सपोर्ट करेगा, वो देखने वाली बात है।
11 अक्टूबर 1942 अमिताभ बच्चन जी की डेट ऑफ बर्थ है, ठीक है। अब अगर हम उनका पर्सनल ईयर निकालते तो कैसे निकालेंगे? 11 प्लस 10 प्लस 1982। अब इसको आप टोटल करो कितना आया? 11 प्लस 10 प्लस 1982 को टोटल करो कितना आया? कितना आया भाई?
सर ये तो करना पड़ेगा।
सर कैलकुलेटर यूज़ करना पड़ेगा।
अरे हाथों हाथ करके देखो ना, क्या
इंडिविजुअल।
करो।
टू
मुश्किल चीज है।
ग्यारह दो तीन
टू वन
हाँ बिल्कुल ऐसे ही।
और
हाँ तीन और
हाँ
चार तेरह इक्कीस तेईस पाँच आया पाँच आया।
तेईस पाँच आ गया, बिल्कुल ठीक है, परफेक्ट एकदम, बहुत बढ़िया, सिखा दिया ना मैंने।
सही है कैलकुलेशन? हाँ फिर ठीक है। ठीक है।
चलो हाई फाइव कर लेते हैं इसी बात पे। <laughs> तो वो साल अमिताभ बच्चन जी को चोट लगी थी, मुक्का लगा, मृत्युशैया पे चले गए, लेकिन उनका मित्र साल था वो, पर्सनल ईयर पांच बचा के ले आया वापस।
हाँ।
हम्म।
ये फर्क है समझने,
तो सर ये पता कैसे चलेगा मित्र है कि शत्रु है?
पूरा बताएंगे, क्या दिक्कत है उसमें।
कंसल्टेशन के बाद।
बिल्कुल, हमें तो हर चीज को गाइड करने की आदत है।
<laughs>
आप विश्वास करो या नहीं करो, मेरे पढ़ाए हुए 70% स्टूडेंट जो है, जो आज की डेट में अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे पढ़ा रहे हैं।
वाह।
2011 से मैं पढ़ के आया था, थैंक्स टू हमारे पद्मा मैडम जिन्होंने इतना बढ़िया हमारे लिए मार्केटिंग करती हैं, और थैंक्स टू हमारे राहुल भाई जो हमारे लिए मार्केटिंग करते हैं। उन्होंने इतने अच्छे ढंग से इसकी मार्केटिंग करी है कि जितने भी स्टूडेंट्स अगर आप देखोगे वो कहीं ना ये बताते नहीं है अपने गुरु का नाम। मैं तो खुल के बताता हूँ कि भैया मैं अरविंद सूद सर से पढ़ के आया हूँ, वो बताता ही नहीं है क्योंकि डर है अंदर। अरे डरना किस बात का, तुम्हारा गुरु अगर तुम्हारे को आशीर्वाद देगा तो उससे बढ़िया चीज क्या हो सकती है।
बिल्कुल सर सही कह रहे हो।
तो मार्केट के अंदर 70% जो भी स्टूडेंट आपको दिखाई दे रहे हैं, जो अलग-अलग ऑकल्ट साइंस की विद्या पढ़ा रहे हैं, वो हमारे ही प्लेटफॉर्म से पढ़ के गए हैं। और अकेला मेरा प्लेटफॉर्म को लॉन्च करने का पर्पस क्या था? उसका पर्पस ये था कि मैं एक स्कूल खोलना चाहता था। अब अगर मैं काम खोल रहा हूँ, मेरी दुकानदारी है, तो वहाँ पे मेरे ही होने चाहिए ना, मेरी वाइफ, मेरा बेटा, मेरी बिटिया, वही होने चाहिए।
बिल्कुल।
मैंने ये नहीं करा। मैंने कहा कि जो भी मार्केट का बेस्ट टीचर है उसको अपने प्लेटफॉर्म पे लेके आओ और वहां से उसकी नॉलेज जो है दुनिया में बांटो।
हम्म।
तो वही हमने कॉन्सेप्ट लॉन्च किया था 2021 से और आज तक वो करके आ रहे हैं और बहुत बढ़िया आशीर्वाद आ रहा है।
बहुत बढ़िया सर।
अच्छा सर, जैसे आपने बोला शत्रु है या फिर साथी है, तो अगर शत्रु है तो उस केस में बच सकता है इंसान की या बची बच ही नहीं पाएगा अगर शत्रु ईयर है तो?
वही तो रेमेडीज का सारा खेल आएगा। नोट, नोट कर लो आप, नोट कर लो, आपके थ्रू हम सारे व्यूअर्स को बताना चाहते हैं कि एक का दुश्मन आठ है।
बता दो सर थोड़ी।
अच्छा।
एक नंबर जो भी बच्चे एक तारीख को पैदा हुए हैं उनका दुश्मन नंबर आठ है, अब चाहे उनका ड्राइवर हो या कंडक्टर हो।
अच्छा।
दो नंबर जो बच्चे पैदा हुए हैं उनका जो दुश्मन नंबर है चार छः आठ नौ है, जिनकी भी मूलांक या भाग्यांक चार छः आठ नौ है।
जो भी तीन तारीख को पैदा हुए हैं उनका दुश्मन छह है।
अच्छा।
जी।
अरे ये तो दुश्मन बैठे हैं आपके बीच में।
सर हम दुश्मन है।
सर यहाँ तो सर ऐसी आ रही है कि
है? और क्या? सर यहाँ तो सखा मित्र भी नहीं है सखा है हम तो।
बहुत अच्छी बहुत अच्छी बात है। देखो, यही मैं समझाना चाहता हूं कि जब आप यारी दोस्ती करोगे तो आप डेट ऑफ बर्थ नहीं ढूंढोगे, लेकिन जब आप बिजनेस करोगे ना तब आपको समझ में आना चाहिए कि मुझे इससे ट्रांजैक्शन करनी है या नहीं करनी है।
हाँ।
चलो मैं गलत हो सकता हूं, लेकिन हमारे पूर्वज तो गलत नहीं थे। उन्होंने एक बात बोली थी, छत्तीस का आंकड़ा सुना कभी है?
हाँ।
तो वो छत्तीस का आंकड़ा क्या है? तीन और छह ही तो है।
तीन और छः हाँ।
अगर आप हिंदी में तीन और छह लिख के देखो ना, दोनों अपनी पीठ करके खड़े हैं एक दूसरे की तरफ।
हम्म।
हिंदी में अगर आप छत्तीस लिखते हो, छत्तीस का आंकड़ा, तो वो पीठ करके खड़े हैं।
तो ये हम कह सकते हैं दोस्ती ने बचा रखा है।
बिल्कुल दोस्ती ने बचा रखा है, नॉलेज ने बचा रखा है। ये आप दोनों एक दूसरे के दोस्त हो, एक दूसरे को इज्जत करते हो, बात सुनते हो, वो फर्क है। लेकिन कल को आप बिजनेस पार्टनर हो तो वहां पे कठिनाइयां आ जाएंगी।
मतलब अगर कोई नया नया बिजनेस कर रहा है तो ये फिर मेक श्योर कर ले तीन और छः ना हो।
भाई वो कम से कम ये कोशिश करे कि अगर जिससे ट्रांजैक्शन कर रहा है, अगर उसकी डेट ऑफ बर्थ उसे मालूम चल रही है तो वहां संभल के काम करे। अब एक बाप और बेटा है, छत्तीस का आंकड़ा है, हो सकता है बाप तो इग्नोर मार दे, शायद बेटा इग्नोर ना मारे अपने बाप को। वो कहेगा कि भाई साहब मुझे तो ये है, पापा मुझे ये चाहिए चाहिए, तो वहां पे उनका विरोधाभास आ जाएगा।
हाँ।
तो चार का दुश्मन है number nine and number two and number four and number eight. जैसे तीन का दुश्मन छह है, चार के दुश्मन है number nine, number two, number four and number eight.
Okay.
और अब NUmerology
नंबर फोर भी दुश्मन है नंबर फोर का।
चार और चार की शादी करवा दो, बिजनेस पार्टनरशिप करवा दो, भाई साहब गोलियां चल जाएंगी,
हाँ। क्या बात कर रहे हो?
अरे तेरे।
तलाक है सीधा।
तलाक सीधा।
हाँ।
उसका भी सोल्यूशन है हमारे पास, वो भी सोल्यूशन हम देते हैं। बेसिकली वी आर पीपल क्या, वी आर सोल्यूशन प्रोवाइडर. भाई साहब कोई दुखी आत्मा आया है, कोई दुखी आदमी आया है, उसको तो सोल्यूशन दो ना, उसे डरा के थोड़ी भेजना है।
सही बात है।
जो हमारे पास आया है वो बहुत उम्मीद से आया है, तो उसको हम सोल्यूशन दे के भेजेंगे। इसके बाद जो आता है वो NUmerology का सबसे सुपर स्ट्रॉन्ग नंबर है, नंबर पांच।
पाँच।
पांच ही उंगलियां, साल के दिन कितने होते हैं
साल के दिन तीन सौ पैंसठ।
सौ पैंसठ।
टोटल करो
पाँच पे ही आ रहा है।
तो ऐसे तो कितने कमाल है हमारे पास। एम आर एफ पांच पे आता है, कंपनी का नाम एम आर एफ। दुबई पांच पे आता है। किसी को कहो कि तुझे अगर हनीमून पे जाना है तो वो कहाँ जाएगा?
ग्रीस, मालदीव्स, ग्रीस,
ना दुबई तो नहीं जाएगा। हाँ, और, और, और सबसे पहले यस फोर्टी वन का फाइव
स्विट्जरलैंड.
सर इंडिया भी तो पाँच पे आता है।
ना नहीं आता डियर। इंडिया जो है वो तीन पे आता है, बारह के तीन पे।
नंबर ऑफ अल्फाबेट पाँच है।
<laughs> मैं अल्फाबेट गिन रहा हूँ। अच्छा।
यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, ये ओरिजिनल नाम था यूएसए का, वो 77 के फाइव पे आता था।
पढ़े लिखे लोग आए तो उन्होंने क्या कर दिया, यूएसए वो टेन पे चला गया, वो भी काम कर गया। वरना पुरानी फिल्मों में देखो पूरा हवाई जहाज के ऊपर पूरा लिखा होता था यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, वो 77 के फाइव पे आता है। फिर उसके बाद इन्होंने और अपना ज़्यादा दिमाग लगा दिया तो कर दिया यूएस। अब यूएस आ गया नाइन पे। अब वो जैसे ही नाइन पे आया वहां बेड़ा गर्क हो गया, कत्लेआम मच गया। ये उसकी डेफिनेशन है समझने के लिए, क्योंकि नौ नंबर जो है वो हनुमान जी का नंबर है। हर बंदा उसकी सपोर्ट नहीं ले सकता, बहुत सात्विक होना पड़ेगा आपको उसकी सपोर्ट लेने के लिए।
अच्छा।
जी
और यूएस के लोग तो क्या सात्विक हैं।
हो नहीं सकते। तो इसलिए उनके लिए सबसे बढ़िया वही था यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका।
हाँ।
दुबई भी 14 के फाइव पे आता है। मतलब फाइव के मेरे पास इतने टेस्टिमोनियल है। ओल्ड मॉन्क इतनी पुरानी है, बुलेट तेईस के पांच पे आता है, विराट कोहली बत्तीस के पांच पे आता है, रतन टाटा तेईस के पांच पे आता है, धीरू भाई अंबानी इक्यावन के फाइव पे आता है, नरेंद्र मोदी इक्यावन के फाइव पे आता है।
हम्म।
तो इसीलिए कहते हैं राम से बड़ा राम का नाम। आपका पूरा नाम क्या है?
पीयूष।
पीयूष। भाई साहब का नाम शुभम।
शुभम।
तो मैं तुम्हें कहूँ शुभम क्या तुम कर रहे हो, और इन्हें मैं कहूँ पीयूष भाई तुम क्या कर रहे हो, ये गलत हो गया ना, फ्रीक्वेंसी मैंने चेंज कर दी।
हाँ।
इसीलिए कहते हैं राम से बड़ा राम का नाम। हर चीज आपकी और मेरी नाम की वाइब्रेशन पे है। और 80% लोगों के नेम के स्पेलिंग गलत है, मेरे भी नेम के स्पेलिंग गलत है।
आपने अभी ठीक नहीं करी?
कर दिए डियर, 2011 में कर दिए थे। मेरे पिताजी को क्रिकेट बड़ा पसंद था, तो उन्होंने संदीप पाटिल के लिए मेरा नाम जो है संदीप रख दिया था। वहीं से मेरा बेड़ा गर्क हो गया।
अच्छा।
कोई माँ बाप चाहेंगे कि हम अपने बच्चे का नाम गलत करें?
नहीं, बिल्कुल नहीं।
नहीं हो सकता ना। मैंने भी ये गलती करी। जब मेरी डिलीवरी हुई वाइफ की, मेरा बेटा आया, तो हमने जिस डॉक्टर ने डिलीवरी करवाई थी उसका नाम था मृणाल, तो हमने नाम रख दिया मृणाल बजाज। हम बड़े खुश, चलो जी काम हो गया, इज्जत दी डॉक्टर को।
हाँ।
उसके बाद जब हमने एक कोर्स को करा तो समझ में आया भैया हमने बेड़ा गर्क कर दिया अपने बच्चे का, तो हमने उसका नाम चेंज किया मिहिर बजाज।
हम्म।
हम्म।
वो फर्क आया सारा का सारा। अब उसका नाम है मिहिर राय बजाज। क्योंकि आप चेक करोगे, जैसे जैसे आप मेरे इसको चीज़ों को देखोगे, आगे पूरी चेकिंग करोगे, तो आपको समझ में आएगा 85% लोगों के पास उनकी ग्रिड में पाँच का अंक नहीं है।
हाँ।
अमिताभ बच्चन के पास भी नहीं है। आराध्या बच्चन 41 का 5, ऐश्वर्या राय बच्चन 41 का 5, अभिषेक ए बच्चन 50 का 5। मेरे पास तो टेस्टिमोनियल कमी नहीं है।
और सर सलमान खान का क्या है?
सलमान खान का तीन पे आता है डियर, उनका तीन पे आता है। मुकेश अंबानी का भी तीन पे आता है। सुपर स्ट्रॉन्ग नंबर जो है Numerology में वो तीन ही है, पाँच, एक और छः। उसके बाद जो अगला नंबर आता है वो आता है तीन।
अच्छा।
तीन नंबर क्या है, वो देता है ज्ञान।
मुझे नहीं पता आप लोगों को पता है कि नहीं पता, आप लोग क्या करते हो वैसे, आपका ये काम क्या है जो आप ये पॉडकास्ट बनाते हो, आपका काम क्या है? ज्ञान देना ना।
ज्ञान देने का। हम्म।
तो real tallk जो है वो 21 के ती, तीन पे आता है, तुम्हें पता ही नहीं होगा।
नहीं, हमें पता थी।
पता नहीं? अरे वाह,
सर हमने ये देख कर ही रखा है ना।
हाँ, ये जरूरी था, बट इससे और बेटर होता कि हम इसके अंदर इसको पांच पे अगर ले जाते, क्योंकि हम कर क्या रहे हैं, हम ज्ञान देने का काम कर रहे हैं, तो ऑलरेडी ज्ञान तो उसमें आ ही गया तीन नंबर के आशीर्वाद से, लेकिन पर्पस क्या है, अगर वो पांच आ जाएगा तो बहुत बड़ा सपोर्ट आ जाएगा।
हम्म, हाँ,
अच्छा।
अगला जो नंबर है वो है नंबर छः। छः का दुश्मन है नंबर तीन और नंबर नौ। छः नंबर जो है वो शुक्राचार्य का नंबर है, उसके जो देवताओं के गुरु हैं वो नंबर तीन है, तो इसलिए वो तीन नंबर और नौ नंबर उसके दुश्मन है।
ओके।
सात नंबर का कोई दुश्मन नहीं है, बट सात नंबर हमेशा कंफ्यूजन देगा, धोखे दिलवाएगा, हेल्थ इश्यूज देगा, इसलिए कोशिश
कोई दुश आप कह रहे हो दुश्मन नहीं है लेकिन धोखे दिलवाएगा फिर भी।
कंफ्यूजन देता ना। केतु है क्या, अगर आपको थोड़ा बहुत नॉलेज हो, राहु इज हेड और पूरी बाकी बॉडी जो है वो केतु है। अब उसके बाद हेड तो है नहीं सोचने के लिए, वो कहाँ से सोचेगा? दिल से सोचेगा। दिल कभी कहता है, वो कहता है ये भी अच्छा, ये भी अच्छा, ये भी अच्छा, फिर कंफ्यूजन कहाँ से हुई?
हाँ।
यही तो हुई। प्यार में धोखा, अपनों से धोखा, हेल्थ का धोखा, ये सात नंबर वालों को मिलता ही मिलता है। शाहिद कपूर सात नंबर, धोखा मिल गया।
बहुत तगड़ा, पूरे देश
हम्म।
तो जैसे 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 आप वर्किंग करते जाओगे आपको समझ में आएगा कि सात नंबर वाले नंबर बहुत अच्छा है, बट कहीं ना कहीं पे टेंशन्स दे के जाएगा।
को पता है
वो अलग अलग कैटेगरी है, किसी को हेल्थ का धोखा, किसी को प्यार में धोखा, किसी को अपनों से धोखा, मतलब पैसों का धोखा दिलवा जाएगा। मैं खुद, मेरी ग्रिड में डबल सेवन आता है, मैंने अपने शेयर ब्रोकर को अट्ठारह बैंकों से लोन लेके उसको अट्ठाईस लाख रुपए दिए, वो बढ़ते बढ़ते जो पैसा है वो अड़तीस लाख रुपए हो गया, और बाईस जनवरी दो हज़ार आठ को सारा पैसा स्वाहा, उसने एक करोड़ की लिमिट ले ली थी उसके ऊपर, खत्म। डबल सेवन बताया ना, सत्रह ग्यारह उन्नीस सौ इकहत्तर डबल सेवन आ गया, बेड़ा गर्क हो गया,
सर उसका क्या है सैफ अली खान का जो ले गया?
ले गया। अब देखो ना, उसका भी सात नंबर है, पहली बीवी से उसका भी सात नंबर है, वो पहले बीवी को धोखा दिया, फिर दूसरी बीवी के साथ चला गया।
हाँ। अच्छा उसका भी साथ है।
हाँ,
तो वो चीजें हैं, अभी आप जितना जितना उसके साथ जुड़ते जाओगे समझ में आता जाएगा। ऋतिक रोशन एक पांच वाला है, अब उसने शादी करी आठ नंबर वाली वाइफ से, तो मैंने पहले पहले क्या बताया, एक का दुश्मन कौन है? आठ।
आठ।
अब उसकी वाइफ कौन सी आई? आठ नंबर वाली, डिवोर्स हो गया।
सर। लेकिन डिवोर्स जैसे हुआ, लेकिन जैसे मतलब उनका रिलेशनशिप इतना लंबा था, फिर उसके बाद शादी इतनी लंबी चली, तो इतने साल लग जाते हैं।
हाँ, यही तो रेमेडीज, लेकिन आप समझे नहीं, बेस बिल्टअप होता चला गया, एंगर बढ़ता चला गया, एग्रेशन बढ़ता चला गया, एक दिन बम फूट गया, कांड हो गया।
रिजल्ट रिपोर्ट कार्ड में तो फेल ही हुए।
अमिताभ बच्चन और जया बच्चन जो है उनकी जो मैरिज कॉम्पैटिबिलिटी है वो सिर्फ 20 परसेंट है, पर दोनों रेमेडीज करवाते हैं ना अपनी, शादी चल रही है।
हम्म।
आप कितना उस चीज के साथ जुड़ सकते हो ये आप पे डिपेंड करेगा, और नहीं तो फिर जो हो रहा है वो तो फिर हरी इच्छा तो है ही है, हम तो उसमें कुछ नहीं कर रहे। आठ का दुश्मन है एक दो नौ चार आठ, सात का कोई दुश्मन नहीं है, आठ का दुश्मन है एक दो नौ चार आठ। इसलिए आठ वालों को आप सबसे ज़्यादा तकलीफ में देखते हो। 2024 अगर हम सिंपल देखें तो आठ आ रहा है, पर इसको ऐसे कैलकुलेट नहीं करेंगे, वो थोड़ा आगे बताऊंगा कैसे हम उसको कैलकुलेट करेंगे। और नौ का दुश्मन है छः चार दो आठ,
नौ का दुश्मन है छः चार दो आठ।
छः चार दो आठ नौ। तो ये पूरी की पूरी स्टोरी ऐसे चलती है। दुश्मन को आइडेंटिफाई कर लो। अब क्या है कि कोई मेरा स्टूडेंट पढ़ने आ रहा है, कोई मेरे पास मेरा पार्टनर है, इतना मैं उस पर वो नहीं करूँगा, लेकिन मुझे जहाँ पे एक पर्सन के ऊपर ट्रस्ट करना है, जैसे अब मेरा एक पार्टनर ही आ गया, मैं कहता हूँ मेरे को उसे प्रॉपर ट्रस्ट करना है, मुझे अपने कार्ड वर्ड देने हैं, पासवर्ड देने हैं, मुझे उसे और चीज़ें देनी है, तो वहाँ मैं बड़ा सोच समझ के करूँगा। क्योंकि अब पछताए क्या हो जब चिड़िया चुग गई खेत, जब गलती करने से पहले सोचना था ना, वहाँ पे सारा का सारा फर्क आता है।
सही बात है।
तो लाइफ के अंदर Numerology का बहुत बड़ा रोल है। आप पे डिपेंड करता है कि आप उस पर ट्रस्ट करते हो या नहीं करते हो, क्योंकि Astrology अलग थीम पे चलती है, Numerology अलग थीम पे चलती है। सिर्फ ये छोटी सी विद्या है तीस घंटे की, और तीस घंटे के अंदर आपको बहुत कुछ समझ में आ जाएगा।
तो सर ये जो रेमेडीज हैं हर नंबर में ये अप्लाई होती हैं, जैसे कि दुश्मन है तो फिर ये वो मित्र बन सकता है, ऐसी रेमेडीज हैं।
हर नंबर में, हर नहीं मित्र नहीं बन सकता। मैं अपनी रेमेडी करूंगा, आप अपनी रेमेडी करोगे। अब इनका कंडक्टर नौ है और आपका ड्राइवर छः है, तो दोनों में छत्तीस का आंकड़ा आ जाएगा। लेकिन अगर ये अपनी रेमेडी करके उस चीज़ को कम कर सकते हैं, गायब नहीं कर सकते, ये इन पे डिपेंड करेगा। शुभम भाई, आप नॉनवेज खाते हो?
नहीं।
बस यहाँ इनका आशीर्वाद आ गया। जिनका भी ड्राइवर या कंडक्टर तीन और नौ है, उनको नॉन वेज टच भी नहीं करना चाहिए। ये बहुत बड़ा आशीर्वाद है। मेरे तो कितने क्लाइंट हैं जो दुबई में बैठे हैं, अमेरिका में बैठे हैं, ऑस्ट्रेलिया में बैठे हैं, उन्होंने खाना छोड़ दिया मेरी सलाह के बाद। क्योंकि जिसका भी ड्राइवर कंडक्टर तीन है, जैसे आप तीन वाले हो, जिनका भी ड्राइवर कंडक्टर नौ है, जैसे आप नौ वाले हो, आपको टच भी नहीं करना।
हम्म।
बाकी तो पता नहीं दूर की बातें हैं सारी की सारी। और अगर आप ट्रस्ट करते हो, करके देखोगे, समझ में आएगा ये कितना बड़ा आशीर्वाद हो सकता है सबके लिए। रेमेडीज है क्या? रेमेडीज है पीयूष भाई, छतरी। हम घर से बाहर निकले, धूप हो रही है तो भी छतरी काम आएगी, बरसात हो रही है तब भी छतरी काम आएगी। कल को कर दिन ना बरसात ना धूप, कुत्ते पकड़ने आ गए, छतरी दिखा के डरा तो दोगे ना, तो छतरी तो हर जगह काम आ रही है।
सही कह रहे हो सर।
तो रेमेडीज का बहुत बड़ा आशीर्वाद है। ऑल डिपेंड अपॉन अस कि हम क्या उस पर करते हैं। तो चलो एक बेस्ट रेमेडी जो कि बर्थडे रेमेडी है, जो हर ह्यूमन बीइंग के काम आती है, वो आपके पॉडकास्ट के थ्रू सब बच्चों को दे देते हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
आपने सबसे पहले अपना वेट करवाना है, जितना भी आपका वेट है। ये जो रेमेडी है राजा महाराजा किया करवाया करते थे, ठीक है, जितने भी राज पुरोहित थे वो सब उनसे रेमेडी करवाते थे।
ओके।
आपने अपना वेट करना है और उस वेट करने के बाद ना 100 ग्राम कम ना 100 ग्राम ज़्यादा, उतना चारा लेके अपने बर्थडे वाले दिन काउस को डलवाना है।
ओके।
मैं हर महीने ये रेमेडी करता हूँ। मैं चूँकि पहाड़गंज में रहता हूँ, करोलबाग में हमारे पास 2100 गायें हैं, वहाँ मैं हर महीने जाता हूँ, जब भी टाइम मिल जाता है मैं रेमेडी करके आता हूँ।
बट सर हर महीने कैसे बर्थडे तो एक बार आता है।
नहीं, वो तो एक बार ही आए, पर मैं को तो ये तो समझ में आ गया ना कि रेमेडी कितनी सुपर स्ट्रांग है।
तो कौन से दिन करना है?
कभी भी सोचना ही नहीं है, आज याद आ गया आज ही कर लो।
किसी भी दिन। अच्छा।
हाँ, नहीं तो अगर सिर्फ आप साल में एक बार ही करना चाहते हो तो बर्थडे जिस दिन निकल जाता है उससे अगले दिन या उससे अगले दिन कोशिश करो ए एस ए पी हो जाए, डिले ना हो।
ओके।
फिर भी आप कहते हो संदीप भाई मैं आउट ऑफ इंडिया हूँ, नहीं कर पाया, मैं पंद्रह दिन के बाद आऊँगा, तब कर लो यार। आज तक तुमने नहीं करी तो कोई बात नहीं, पर अब तुम्हें समझ में आया है तो करके देख लो, बस ये फर्क आएगा सारा का
और ये हर बंदे को वो करता है, कोई भी कर सकता है।
हर बंदे के लिए। इसमें कोई डेट ऑफ बर्थ नहीं देखनी। दूसरी रेमेडी जो सुपर स्ट्रॉन्ग रेमेडी है, जितने हमारे सिख लोग हैं वो क्या करते हैं, छबील लगाते हैं, लंगर लगाते हैं, तो हम लोग भी तो छबील लगा सकते हैं। क्या चींटी की आत्मा और आपकी आत्मा और मेरे आत्मा में फ़र्क है? नहीं है ना। तो एक किलो आटा लेना है, आधा किलो बूरा लेना है, चीनी का बूरा बनता है, ठीक है। एक किलो आटा लेना है, आधा किलो बूरा चीनी लेनी है, दोनों को मिक्स करना है और एक मुट्ठी निकाल लो या सौ ग्राम निकाल लो, डेढ़ सौ ग्राम निकाल लो, वो रोज सुबह मॉर्निंग वॉक जब करने जाते हो चींटियों को डाल के आओ।
अच्छा।
सिर्फ इतना सा उपाय करके देखो कैसे आप पचास सौ करोड़ के आदमी बन जाओगे, आपको भी समझ में नहीं आएगा।
सर जितने लोग करेंगे मतलब सारे ही।
सारे स्पोर्ट है, क्योंकि हमें चाहिए कि हमें पैसा ही तो चाहिए, माया के पीछे तो हम सारे भाग रहे हैं और कर क्या रहे हैं।
अच्छा।
अगर कोई बच्चे ने पिछले पंद्रह दिन से खाना नहीं खाया, दस दिन से खाना नहीं खिलाया, तुम अगर उसे रोटी खिलाओगे तो वो तुम्हें गालियां देगा।
नहीं नहीं।
फिर तो वो चींटी बेचारी अगर खाना ढूंढ रही है, तुमने उसे भोजन दे दिया, सोचो कितना तुम्हें भगवान को थैंक्स भेजने वाली है।
अब ऐसे ही एक रेमेडी है जो कि सिर्फ छः नंबर वालों करनी चाहिए। अब ना तू ये रेमेडी करेगा ना तू ये करेगा, ये पीयूष भाई की रेमेडी है। क्या रेमेडी है? एवरी फ्राइडे को इन्होंने पंद्रह गरीब लोगों को, चाहे बच्चा हो चाहे लेडी हो चाहे मजदूर हो, उनको इन्होंने आइसक्रीम खिलानी है।
उससे क्या होगा सर?
क्रीम से क्या होगा?
सर ठंड ठंड चल रही है पता चले और बीमार हो गए।
रसगुल्ले खिला देते हैं, रसगुल्ले खिला
हाँ, रसगुल्ले
अच्छा ये भी
देते हैं।
ठीक है।
एक पॉइंट है।
यस, खिला तो
हाँ सही बात है बीमार हो गए तो गाली देंगे।
और क्या?
नहीं, खिला तो हम वाइट रहे हैं ना, मीठा वाइट।
अच्छा।
जैसे ही गर्मी, अभी अब फरवरी आ गया है, सर्दियां अब निकल गई हैं, हाँ, तो होना वाइट ही चाहिए।
होना वाइट ही चाहिए। अच्छा।
फ्राइडे को शाम को पाँच बजे के बाद, छः बजे के बाद आप पंद्रह पंद्रह ही लेने हैं, ना कम ना ज़्यादा। भाई आप बाद में कोई और मांगने आ गया उसे हाथ जोड़ के माफ़ी मांग लो, बेटा I am sorry for that, अगले हफ्ते देखेंगे। हर फ्राइडे करो,
छः बजे शाम में ही।
पाँच बजे, छः बजे, साढ़े छः बजे, सात बजे, रिजेक्ट मत हो जाओ।
पंद्रह।
उससे स्पोर्ट समझो, स्पोर्ट कितना बड़ा आ सकता है।
अच्छा। क्या सपोर्ट आएगा सर?
पैसा, शादी, जिनकी शादी नहीं हो रही उनकी इस रेमेडी से शादी करा दी, पर तीन नंबर वाले उपाय नहीं करेंगे ये, उनका एंटी हो जाएगा, वो उपाय कर देंगे तो बेड़ा गर्क हो जाएगा
तो शादी करके दिखा दो।
ना, तीन शादी टूट जाएगी
क्या भाई शादी करके दिखा लो फिर अपनी।
ना। तीन वाला ही उपाय करेगा ना नौ वाला ही उपाय करेगा। उनका उपाय अभी देके जाता हूं, ये पीयूष भाई का उपाय है, चूंकि ये छह नंबर वाले हैं तो इनको फ्राइडे के फ्राइडे गरीब लोगों को ये करके देखो। ये ये क्या होता है ना कि हम पहले तो विश्वास नहीं कर पाते, लेकिन जब आप करोगे, मैं 2011 से यही उपाय कर रहा हूं और उसी के साथ मुझे यहां तक पहुंचने का आशीर्वाद मिला है।
सर आज आपकी नेटवर्थ क्या है? कितने करोड़ के आदमी हो आप?
नेटवर्थ, नेटवर्थ अगर आप समझो तो देखो, मैं पूरी कोशिश पूरी कर रहा हूं। मेरा है कि मैं जन समाज की सेवा करूं, बट फिर भी मैं समझता हूं कि कम से कम पाँच सी आर तो है मेरे पास।
हाँ। वाह।
वो आदमी जिसके पास उसके अकाउंट में सौ रुपये नहीं होते थे, मिनिमम बैलेंस के चार्जेस कटते थे। मैंने आपको बताया ना कि मैंने अट्ठारह बैंकों से लोन लिया था और वो सारा पैसा मेरा डूब गया बाईस जनवरी दो हज़ार आठ को, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म।
शेयर मार्केट टूटी थी, दो हज़ार पॉइंट टूटी थी, सारा पैसा चला गया। भाई साहब गुंडे घर पे आते थे,
अच्छा।
बैंक के पैसे नहीं दोगे तो कैसे काम चलेगा। तो यही रेमेडी मैंने हर महीने करके, प्लस उसके साथ साथ एक और बेसिक रेमेडी है, रोज काऊ को आलू खिलाओ।
आलू।
यस, कच्चा आलू, कोई उस पर हल्दी नहीं लगानी, कोई उसे कुछ नहीं करना। अगर धो सकते हो अपने हाथ से धो के काऊ को आलू खिलाओ, सबके लिए।
ये किन के लिए?
मैंने भाई साहब अट्ठारह बैंकों का लोन उतारा है इससे। आज जो मेरी वर्थ है वो तो चलो अलग कहानी है, मेरे पास तो वो भी टेस्टिमोनियल है कि जब मेरी सास, एक शादीशुदा आदमी के लिए थप्पड़ क्या होता है, एक शादीशुदा आदमी के लिए थप्पड़ क्या होगा?
डाइवोर्स।
नहीं नहीं नहीं, डिवोर्स तो हुआ ही नहीं ना।
सर हमारी शादी नहीं हुई तो हमें पता नहीं, आप बता दो।
समाज की इज्जत जो इन्होंने बात बोली है ना, मेरी सास ने तीन साल लगातार मेरे बच्चे की स्कूल की फीस भरी है।
बाप रे।
एक शादीशुदा आदमी के लिए थप्पड़ ये होता है कि उसके ससुराल वाले, मेरी तो कोई हेल्प नहीं हो रही थी, बट मेरे बच्चे की स्कूल की फीस जो जारी थी, मैंने अपने बेटे का एडमिशन इस्कॉन के स्कूल में किया था वृंदावन के अंदर, तो वहाँ तीन साल मेरी सास ने स्कूल की फीस भरी है। ये होता है एक शादीशुदा आदमी के लिए थप्पड़। आज मैंने सब कुछ पूरा कर दिया।
वाह।
तो ये चीज़ें कैसे हो पाई, वही मैं आपके थ्रू दुनिया को बताना चाहता हूँ कि भैया राम से बड़ा राम का नाम है। मैंने जब से नेम के स्पेलिंग चेंज करे हैं, उसको पावरफुल बनाना है। तो वो पावरफुल भी कैसे बनता है, रोज अपने नाम को एटलीस्ट 104 दफ़ा लिखो।
अच्छा।
I am proud कि आज मुझे अपना नाम लिखते हुए टू लैख एट्टी थाउजेंड हो चुके हैं। मैं 2011 से रोज अपना नाम लिखता हूँ उस पेज के ऊपर, उस डायरी के ऊपर, उस कॉपी के ऊपर।
सर बट ये तब वैलिड है जब हमारा नाम सही कंपाउंड पे आ रहा है, अगर गलत कंपाउंड पे है तो कोई फ़ायदा नहीं।
यस डियर, वो तो बेड़ा गर्क कर देगा ना, इसलिए तो पहले किसी अच्छे न्यूमरोलॉजिस्ट से मिलोगे ना।
गलत लिखते जा रहे हो तो गलत ही होता।
नहीं, वो गलत कर रहे हो, क्योंकि मेरे पास तो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने नाम करेक्ट करा है, उसके बाद उन्होंने लिखा और उनके टेस्टिमोनियल है, तो आप भी उसके ऊपर यूज कर सकते हो। एक और चीज देते हैं, अपने उल्टे हाथ पे रोज अपना एंजल नंबर लिखो।
एंजल नंबर
जी, ये है मेरा एंजल नंबर दो।
सर मालूम कैसे पड़ता है?
अभी बताता हूँ डियर, अभी बताता हूँ, ठीक है। लिखना ग्रीन पेन से ही है सारी कहानी, ये भी पांच नंबर ही है, लिखना ग्रीन पेन से ही है। जिनको लाइफ में लगता है इमरजेंसी फंड चाहिए तो उसका नंबर है एट नाइन सेवन, इसको थंब के नीचे लिखना है, ठीक है।
अगर अर्जेंटली कुछ पैसा चाहिए।
यस, एक लाख, एक करोड़, ये सब दे सकता है।
अच्छा,
एट नाइन सेवन हर कोई लिखे,
सर ये तो हर कोई लिख लेगा फिर।
पर इमरजेंसी हो उसी को।
बहुत
इमरजेंसी कहाँ समझ रहे हैं लोग, उनको ये है कि
लोग कह रहे हैं
नहीं नहीं
अच्छा
डेली में ही इमरजेंसी चल रही है।
करें, करके करके देखें, बहुत अच्छा आशीर्वाद है, इसमें कोई ड्रॉबैक नहीं है, कोई ये पुल बैक नहीं करेगा, ये मारेगा नहीं, ये कोई भी करके देख सकता है।
यहाँ
लिखना हरे पेन से ही है, शर्त एक यही है बस। और जिनको रोज का फंड चाहिए, यार दुकान पे बैठा हूं, पैसे नहीं आ रहे, ग्राहक नहीं आ रहे, तो उसके लिए नंबर है वन फाइव।
सर ये सर्कल भी करना है, सर्कल भी करना है।
यस, सर्कल भी करना है, इसको सर्कल नहीं करना, कुआं नंबर को सर्कल करना है और वन फाइव को सर्कल करना है।
और सर ये रोज लिखना है।
रोज लिखना है, मिट जाएगा फिर लिखूंगा।
अच्छा।
भाई मैं हाथ धोने गया, मैं वॉशरूम में गया, हाथ धो के आया, मेरा मिट गया, मैंने फिर लिख दिया।
अच्छा।
तो इसमें यह मत सोचना कि दिन में एक बार लिखना है, दो बार लिखना है, चार बारी मिटता है चार बारी लिखो, छह बारी मिटता है छह बारी लिखो, बट लिखना सिर्फ ग्रीन पेन से है, ये ध्यान रखना है बस।
सर कोई नंबर उनके लिए भी है जो जॉब वाले हैं, जो जॉब कर रहे हैं sir?
सब इसी से आ जाएगा। ये कुआं नंबर, ये टू नंबर मेरा है, इसका भी एक फॉर्मूला है, फॉर्मूला नोट कर लो।
Angel number
मेल्स के लिए फॉर्मूला है, सबसे पहले आपने लेना है साल। मेरा साल है 1971। 1971 को टोटल करो कितना आया?
one nine ten Seven seventeen one eighty nine
nine. तो इसका फॉर्मूला है इलेवन माइनस रिमाइंडर। रिमाइंडर कितना आया था? नाइन। तो इलेवन माइनस नाइन कितना हुआ?
टू.
आ गया टू।
अच्छा।
आपका साल कितना है बताओ?
नाइनटीन नाइन्टी फाइव
लिखो।
दस उन्नीस चौबीस छः पे आया ये।
छः पे आया तो इलेवन माइनस छः कितना हुआ?
फाइव.
पाँच। आपने पाँच लिखना है। पीयूष भाई आपका साल क्या है?
सर इनको हम लगा ले।
सर ये नहीं बता सकता।
चलो ठीक है, कोई नहीं कोई नहीं। अमिताभ बच्चन जी का साल है 1942, ठीक है। चार दो छः और एक सात और नौ, तो टोटल उनका आता है सात। ग्यारह में से सात गया तो उनका जो कुआं नंबर है वो चार है। इसी को हम कुआं नंबर भी कहते हैं, इसी को हम एंजल नंबर भी कहते हैं। मेरे पास ढेरों टेस्टिमोनियल है। जिन जिन लोगों ने कोरोना के टाइम पे इसको लिखा, उनके पास पता नहीं कहाँ से पैसा आया है। अगर आप मेरी उस पर प्लेटफॉर्म पे जाओ, कम से कम वहाँ हज़ार से ऊपर वीडियो है। आपको मतलब सुन के शायद आपके भी आंखों में आंसू आ जाएंगे। लोगों ने ऐसे ऐसे टेस्टिमोनियल दिए हैं।
वाह।
तो सर ये एंजल नंबर ये वर्क कैसे करता है? मतलब उल्टे हाथ पे हमने लिख लिया, इसका लॉजिकल रीजन क्या है, ये कैसे हो रहा है, क्या कोई एनर्जी अट्रैक्ट होती है, कैसे हो रहा है?
कुछ नहीं, ये आपको साल से, ये साल से आपको मिल गया। देखो जिसने साइंस बनाई ये सौ, दो सौ, तीन सौ साल पहले, उसने इसको प्रॉपर वर्किंग करी, हमें उसमें मिल गया एंजल नंबर या कुआं नंबर। कुआं नंबर हमारे वास्तु में भी काम आता है हमारी डायरेक्शंस को देखने के लिए। Numerology में ये कहता है कि ये आपके लिए एक बहुत बड़ा सपोर्ट है।
सर हेल्थ के लिए भी कुछ है कोई नंबर?
सब चीज यही है डियर।
अच्छा, ये नंबर हर चीज के लिए वर्क करेगा।
फिर भी हेल्थ के लिए मैं फिर भी हेल्थ के लिए एक और नंबर दे देता हूं, जो कि आप थोड़ा नीचे लिखूंगा, फाइव एट, ये हेल्थ के लिए है, फाइव एट बस।
यही लिखना है।
हाँ, जहां भी दर्द हो रहा हो, मान लो पैर में दर्द हो रहा है, घुटने में दर्द हो रहा है, मान लो सर में दर्द हो रहा है, वाइफ को बोलो ले भाई यहाँ फाइव एट लिख दे, बस करके देखो।
इसको गोला नहीं करना।
बहुत अमेजिंग रिजल्ट हैं। सारी बात ये आती है कि रिजल्ट होना चाहिए।
बालों में मुश्किल हो जाएगा लिखना।
कोई बात आप लिख के छोड़ दो ना, ऊपर वाले को तो समझ में आ रहा है कि बच्चे ने लिखा है। हमने तो भाई यहाँ पे हमें डिस्प्ले हो रहा है, हम इसको देख रहे हैं खाली।
हाँ।
लेकिन अगर मान लो कान में दर्द हो रहा है, कान के पीछे लिखवा लो, भाई से लिखवा लो, बहन से लिखवा लो, मम्मी से लिखवा लो, करके देखो तब समझ में आएगा। एक्शन होना होगा तब सारी चीज होगी, एक्शन नहीं होगा तो कुछ समझ में नहीं आएगा, सिर्फ बातें ही हैं फिर तो।
सर बुजुर्गों के अक्सर पैर में, घुटनों में, एडियो में दर्द रहता है, तो वो फाइव एट लिख ले हरे पेन से।
फाइव एट लिखवाए हरे पेन से। आप वही कह रहा हूं मेरे भाई, करके देखो, जिसको है, जिसको आ जाएगा वो टेस्टिमोनियल अपने आप भेज देगा।
वाह, सही कह रहे हो सर।
जी डियर।
सर मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि जैसे रेमेडीज़ आपने बताई ये वाली कि गाय को रोटी खिलाने की, और वो मैं जानना चाह रहा हूँ सबसे पहले जब कोई क्लाइंट आपके पास आता है, आप सबसे पहली रेमेडी ही नेम चेंज रेमेडी होती है या कुछ और भी होता है उसके अलावा?
सबसे पहली जो रेमेडी है वो नाम ही है।
जैसे मैंने अभी बताया कि अगर मैं आपको पीयूष बोलूं तो मैं गलती शुरू से करता आ रहा हूं। अब वो नाम बोलने की कोई वाइब्रेशन नहीं है। अब पीयूष में डबल ई आ रहा है, P Y double E S H U आ रहा है या पी वाई आई आ रहा है, उससे कोई लेना देना नहीं है। लेकिन अगर उसकी वाइब्रेशन गड़बड़ हो गई है तो वो सारा बेड़ा गर्क कर देगा। सर नेम को हम कभी भी 99% नहीं अल्ट्रेशन करते।
अच्छा।
सर नेम जो है हमारे पितरों का आशीर्वाद है, उसको 99 हम परसेंट नहीं छेड़ते। कपूर, बजाज, खन्ना, गुप्ता नहीं उसको छेड़ना। नेम के अंदर ही हम कलाकारी करेंगे, उसमें चाहे हम पापा का नाम साथ में लगाएं या आपने जैसे नाम सुना होगा संजय लीला बंसाली, वो भी 50 पे आता है। लीला कौन है? मम्मी।
उनकी मम्मी।
हाँ, उसकी मम्मी। तो ये ऐसे अल्ट्रेशन करके आप अपनी नेम की वाइब्रेशन को बढ़ा सकते हो।
तो सर ये पता कैसे चलता है कि सूटेबल नाम यही है?
वो तो डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से ही आएगा ना सारा का सारा। सारा कहानी तो डेट ऑफ बर्थ से सारी शुरू हुई है। भगवान ने जब आपको पैदा कर दिया, ये चलो एक पेट घर पे लेके आए, उसको भी तो कोई नाम दोगे, ए इधर आ, ऐसे थोड़ी कह देंगे ए इधर आ, उसको भी कोई ना कोई प्यार का नाम देंगे, स्नोई देंगे, स्नूपी देंगे, सम्राट देंगे, कोई भी नाम तो उसको देंगे।
सही बात है। उसका भी नाम पे होगा कि कभी गलत रख दिया तो काट खाए ओनर कोई।
नहीं नहीं, काट नहीं खाएगा, काट नहीं खाएगा, बट वो कहीं ना कहीं पे टेंशन दे सकता है। वो हो सकता है गुम हो जाए, वो हो सकता है कि बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हो जाए उस नाम की वजह से, क्योंकि बार बार वही वाइब्रेशन हम दे रहे हैं ना, वो फर्क है।
हाँ।
नेम को ट्रैवल करवाना बहुत ज़रूरी है। वो तभी हो पाएगा कि जब आप उसको लिखो। यही मैंने बताया ना कि मैंने जो है अपना नाम कम से कम 2,80,000 दफ़ा मैं लिख चुका हूँ, फॉर लास्ट 12 ईयर्स मैं लिख रहा हूँ उसको। मैं रोज़ सुबह उठता हूँ, यही प्रैक्टिस करता हूँ सबसे पहले, उसके बाद मैं अपना नेम के स्पेलिंग को लिखता हूँ, और उसके बाद जो सबसे बड़ा टूल है वो भी साथ में नोट कर लो आज आप। लोशो ग्रिड बनाना है, लोशो ग्रिड को 15 दफ़ा बनाना है। वो क्या है, लोशो ग्रिड जो है वो लक्ष्मी का यंत्र है। जब भी दिवाली पे हमारे घर में पूजा होती है तो वहाँ पे लक्ष्मी माता का यंत्र ही बनाते हैं पंडित जी। पंडित जी हमारे घर पे आते हैं ना, दिवाली पे पूजा होती है तो वो ही वो बनाते हैं। तो सोचो दिवाली पे आपने एक दिन पूजा करी और 364 दिन छोड़ दिया, और अगर आपने 365 के 365 दिन रोज लक्ष्मी माता को थैंक्स बोल रहे हो, लक्ष्मी माता कैसे प्रसन्न नहीं होगी यार।
सही बात।
सिर्फ वो छोटी सी चीज़ आप बना के देखो, इतने भयंकर टेस्टिमोनियल है, कुछ कहने की बात नहीं। पद्मा मैडम ने कोरोना के टाइम पे इसकी वर्किंग करी, उनको रिजल्ट अच्छा मिला, उनका अपना मकान बन गया ये बनाने से, और उस दिन से हमने इसको ओपन कर दिया सारी दुनिया के लिए।
हमारे पास चूंकि कम से कम सवा लाख लोगों को हम सर्टिफिकेट दे चुके हैं, मैं कम से कम पचास साठ हज़ार लोशो ग्रिड बना चुका हूँ वेबिनार पे। ओवरऑल मैं कम से कम एक लाख लोशो ग्रिड बना चुका हूँ। सारा खेल ही लोशो ग्रिड का है, सारा खेल ही डेट ऑफ बर्थ का है। डेट ऑफ बर्थ से ही सारा आशीर्वाद आता है और सारी टेंशन भी डेट ऑफ बर्थ से ही है।
सर आ, तो, तो उस केस में आप प्लेस ऑफ बर्थ और टाइम ऑफ बर्थ नहीं देखते?
नहीं ज़रूरत है, नहीं ज़रूरत है, सिर्फ डेट ऑफ बर्थ हमें चाहिए।
अच्छा।
Astrology में चाहिए होता है time of birth, place of birth हमें नहीं चाहिए। हमें सिर्फ क्लाइंट का नेम के स्पेलिंग चाहिए और उसकी डेट ऑफ बर्थ चाहिए।
बट सर जैसे Astrology भी ना चाहते ना चाहते, मानते ना मानते हम पे काम कर रही है, वास्तु घर का कर रहा है, Numerology भी कर रही है, तो क्या सिर्फ एक Numerology के उपाय हमारी एस्ट्रोलॉजिकल बाधाओं को भी दूर कर देते हैं और घर के वास्तु से आने वाली प्रॉब्लम को भी दूर कर देते हैं?
देखो, सबसे पहले आपका विश्वास है कि आप किस साइंस के साथ जुड़ना चाहते हो। मेरी लाइफ में हर्डल्स थी, टेंशन थी, बहुत मैंने लाइफ में कष्ट देखे हैं। तो मैं हर एस्ट्रोलॉजर के पास गया, चाहे वो लाल किताब वाला था, चाहे वो कोई किताब वाला था। मेरी कोशिश ये थी कि मैं जाऊं, मैं समझूं, क्योंकि मेरे पास डबल सेवन था डेट ऑफ बर्थ में। तो डबल सेवन कहता है केतु, वो कहता है भाई जा भटक, शायद तेरे को तेरा सोल्यूशन मिल जाए। तो किसी ने कहा आप यमुना नदी में जाओ, वहाँ पे सिक्का छोड़ के आओ। किसी ने कहा गंगा में जाओ, वहाँ पे आप तेरह दिन स्नान करके और सिक्का छोड़ो। तो हमने वो भी किया, जिसने जो बताया हमने वो किया, लेकिन कोई सपोर्ट नहीं मिला। Thanks to Arvind Sood sir, जब मैं उनसे मिला 2011 में मैंने इस विद्या की पढ़ाई करी। इसके भी पैसे नहीं थे मेरे पास। मेरे दोस्त ने अपने क्रेडिट कार्ड स्वाइप करके तीस हज़ार रुपये का पेमेंट करी, उसको मैंने चौंतीस हज़ार या पैंतीस हज़ार में वापस किए थे। और उसके बाद जब मैंने उसके ऊपर वर्किंग करी है तो उसका रिजल्ट आया है।
तो आपके वो दोस्त करते हैं Numerology फॉलो करते हैं?
नहीं नहीं, वो तो मेरे को हेल्प करने आया था बस। वो तो बेचारा जॉब करता था, जब उसको लगा कि भाई ये इतना एक्साइटेड है उस विद्या को करने के लिए, पर इसके पैसे नहीं है, तो उसने अपना क्रेडिट कार्ड स्वाइप करा के तब उसने मुझे वो कैश दिया था।
अच्छा।
जी।
तो सर अ, कोई और क्लाइंट एग्जांपल जो आपको एकदम याद आ रहा हो कि जिसकी आपने बिल्कुल लाइफ ट्रांसफॉर्म कर दी हो, स्टार्टिंग में वो भी आपको कह रहा हो कि मैं नहीं मानता इन सब चीज़ों में, और कुछ ऐसा मिरेकल आपने भी अपनी लाइफ में पहली बार ऐसा कुछ हो जो आपको एकदम याद हो कि हाँ ऐसा हुआ
गरीब से अमीर बन गया हो।
देखो, क्लाइंट तो ऐसे बहुत सारे हैं, क्योंकि मैं कह रहा हूँ ना सवा लाख तो हम सर्टिफिकेट बांट चुके हैं इन द प्रोसेस 2020 से लेके आज तक।
था?
सारी बात ये आती है कि जिनके पास टेस्टिमोनियल है वो सारे के सारे हमारे यूट्यूब के ऊपर लगे हुए हैं। अब एक क्लाइंट था अपना जो जिसकी शादी नहीं हो पा रही थी, वो मुझे मिला। वो बेचारा ना बाहर से आया था, अब्रॉड से आया, उसकी जॉब ख़त्म हो गई। अब वो मेरे पास आया, बैठा, सब बातें हुई। वो मेरे दोस्त का दोस्त था। तो कहता संदीप जी मैं वापस अब्रॉड जाना चाहता हूँ। तो मैं कहा यार तू एक काम कर, तू ये पंद्रह रसगुल्ले ले जो मैंने पीयूष भाई को बोला है, और ये फ्राइडे के फ्राइडे कर दे। कह रहा व्हाट रबिश, मतलब उसके अंदर से आवाज़ निकली, व्हाट रबिश, ये क्या बकवास कर रहे हो आप, रसगुल्ले खाने से मैं अब्रॉड चले जाऊंगा। मैं कहा भाई तूने नहीं खाने, तूने खिलाने हैं।
मैं कहा भाई एक बात सुन, एक बच्चा जिसने तीन दिन से भोजन नहीं किया उसको तो भोजन कराएगा तो वो गालियाँ देगा, थैंक यू बोलेगा। उसने कहा थैंक यू बोलेगा। अब मैं कहा सोच, एक बच्चा जिसने पिछले छः महीने से रसगुल्ले की शक्ल नहीं देखी हो, तुम उसे एक रसगुल्ला खिला दोगे तो वो क्या करेगा? वो कहा भगवान इस अंकल को हर हफ्ते भेजना, ये मुझे रसगुल्ले खिलाएंगे। भाई साहब इतना बोलना था, एक महीने में उसका रिश्ता हो गया और पौने दो महीने में उसकी शादी हो गई।
और अब्रॉड गया नहीं गया वो?
अब्रॉड उसने मना ही हो गया, अब यहीं पे वो अपना काम कर रहा है, यश नाम है उसका।
अच्छा।
जी।
और सर ऐसा कुछ बताओ, आपके पास कोई क्लाइंट आया हो कि पैसों की कमी हो रही है और फिर उसके बाद माला माल?
क्लाइंट ऐसे तो बहुत सारे हैं, बट एक मेन क्लाइंट है हमारा गुजरात का, उसके ऊपर 20 करोड़ का वो टेंशन चल रही थी। तो जैसे मैंने आपको गाइड किया है ऐसे ही मैंने उनको गाइड किया, तो शायद सवा चार महीने के बाद या सवा पाँच महीने के बाद उनको उसकी ब्लेसिंग समझ में आनी स्टार्ट हुई। क्योंकि एकदम पहले विश्वास नहीं होता ना, क्या होगा डॉग्स को खाना खिलाने से, क्या होगा रसगुल्ले बांटने से, पर उनको जब वो वाइब्रेशन समझ में आई तो उनको एक मोटा ऑर्डर मिल गया और उसकी वहाँ डेस्टिनी चेंज हो गई। एक टेस्टिमोनियल है जो मैं देना चाहूँगा। मेरा एक क्लाइंट था, उसकी एक शिपमेंट फंसी हुई थी फॉर द लास्ट से थर्टी एट और फोर्टी वन डेज, तो वो शिपमेंट क्लियर नहीं हो पा रही थी। सब कुछ ओके था, कागज़ पूरे थे, बट कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आ रही थी। तो ऐसी किसी के रेफरेंस से वो मेरे पास आया, मैंने उसे कहा भाई ये रेमेडी कर, चींटियों वाली सेवा सुबह शुरू कर दे, अपने नेम के स्पेलिंग को इसको चेंज कर दे। अर्पित कपूर नाम है उसका, अर्पित कपूर। तो उसको मैंने ये बताया, विद इन थ्री डेज जो शिपमेंट वहाँ फोर्टी डेज से रुकी हुई थी क्लियर हो गई। वो भाई साहब ने मेरे घर पे आके पचास हज़ार रुपये कैश दे के गया, दिल से। मेरी फीस तो उसने दे दी थी, पर उसको लगा कि रोज़ मेरे को वहाँ पे डैमेज चार्जेस पड़ रहे थे, उसको वहाँ दिल पे आया कि संदीप भाई मैं आपके लिए कुछ करना चाहता हूँ, बोनस दे दिया।
बोनस दे दिया।
और सर बिना फीस भी आपने करा है किसी को कि बिना फीस लिए हुए आपको लगा हो
अरे वाह।
बहुत
मैं इसका काम ऐसे ही कर देता हूँ और बढ़िया हो गया, उसको अच्छा लगा हो?
बहुत लोग ये करे हैं पीयूष भाई, बहुत लोग ये करे हैं, क्योंकि मैं डबल सेवन वाला हूँ। अगर कोई कहता है भाई साहब मेरे पास पैसे नहीं है, तो क्या हो ना, आजकल मेरी वाइफ ने, मेरे स्टाफ ने मेरा फ़ोन लेके रख लिया है। अब मेरा फ़ोन मेरे पास नहीं होता, हाँ। मेरे को दूसरा नंबर दे दिया, हाँ। क्योंकि भाई देखो बिजनेस तो बिजनेस के तरीके से ही है ना, वो सारी कहानी है।
सर मोबाइल से याद आया, मोबाइल नंबर भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है क्या? या
बहुत <clears throat> बहुत बड़ा रोल प्ले करता है।
अच्छा,
सर मोबाइल नंबर के ऐसे कॉम्बिनेशन बताओ जो गलत इम्पैक्ट कर रहे हैं लोगों की लाइफ में, मतलब कुछ ऐसे कॉम्बिनेशन।
देखो आपको मैं सब कुछ डेट ऑफ बर्थ से देखना है।
या फिर उसको भी डेट ऑफ बर्थ से देखते हैं? अच्छा,
मैं आपको बेसिक फॉर्मूला बता देता हूँ, जिसका भी मोबाइल नंबर में दो चार आठ आ रहा है, टोटल कहीं भी आ रहा हो, तीन सिद्धांत इसमें यूज होते हैं।
लास्ट में या पहले?
अगर आप हर बंदा इसको यूज कर ले तो कहानी चेंज हो जाएगी। मैं ही वो शख्स हूँ जिसने मोबाइल में क्रांति लाई। कैसे क्रांति लाई कि मैंने अपने प्लेटफॉर्म पे खड़े होकर बोलना स्टार्ट किया कि लास्ट में ट्रिपल फाइव लो।
आज की डेट में भाई साहब ट्रिपल फाइव का नंबर पचास हज़ार से कम में नहीं है। वो नंबर जो दो सौ रुपये में मिलता था आज पचास हज़ार से कम में नहीं है। ऑल क्रेडिट गोज टू अंकों का खेल, माई कंपनी।
सर आपने नंबर 2006 में लिया था?
नहीं नहीं नहीं, 2019 में, 2011 में तो मैंने सीखा।
हाँ वही मैंने मुझे लगा आपने बोला 2006 में लिया यार, इतने पहले ले लिया।
नहीं नहीं, 2019 में मैंने ये नंबर लिया और उस दिन से लेके आज तक मेरे को अब्रॉड से ऑर्डर आते हैं।
वाह।
मैं फिर बता देता हूँ, double nine double one seven three six triple five. इसका टोटल इक्यावन के छः पे आता है, जो कि मेरा मित्र है ना। तो मेरे मोबाइल में दो चार आठ आ रहा है, उसका टोटल जो है वो मेरे मित्र अंक होना चाहिए। जैसे मेरे मित्र अंक हैं नंबर फाइव, नंबर सिक्स, तो उसका टोटल इक्यावन के छः पे आ गया और लास्ट में जो है ट्रिपल फाइव आ गया। आज की डेट में आपको ट्रिपल फाइव नंबर मिलेगा नहीं, अगर ढूँढने जाओगे तो पचास हज़ार से कम नहीं है।
सर जिनके में दो चार छः आप जो बता रहे हो वो आ रहा है तो तो उसमें क्या है, मतलब वो अच्छा नहीं है?
दो चार आठ, दो नंबर चंद्रमा का, चार नंबर राहु का, आठ नंबर शनि का, तीनों ने तकलीफ देनी है। आप बस एक नया नंबर लो, पुराना नंबर इनकमिंग में रख दो। मान लो आपका नंबर जो है दस साल पुराना है, ठीक है, आप उस नंबर को इनकमिंग में रख दो बस, और अपनी सारी आउटगोइंग नए नंबर से करना स्टार्ट कर दो अगले एक साल के लिए, आपको वाइब्रेशन समझ में आ जाएगी।
हम्म।
कोई मुश्किल काम नहीं है। वो कॉम्बिनेशन वाली स्टोरी सब अलग स्टोरी है, वो वैदिक के ऊपर जाती है। हम वैदिक को इतना स्ट्रांग नहीं मानते। आप सिर्फ एक छोटा सा प्रोसेस करके देखो बस। मोबाइल फ़ोन में दो चार आठ ना आता हो, लास्ट में ट्रिपल फाइव ले लो, नहीं मिलता ट्रिपल सिक्स ले लो, नहीं मिलता ट्रिपल वन ले लो, नहीं मिलता ट्रिपल थ्री ले लो, और टोटल जो है आपके मित्र पे अंक पे हो। जैसे आपका दुश्मन अंक छः है तो आपका टोटल छः नहीं होना चाहिए। इनका मित्र अंक एक और पाँच है, इनका एक और पाँच पे लेना है। इनका मित्र अंक छः भी है, फाइव भी है, वन भी, इनका उस पे लेना है। बस इतना काम करना है। और नहीं हो तो हम तो सेवा में बैठे हैं यार, हमें फोन कर लेना।
सर गाड़ी का नंबर भी same सी
Same dear, same same dear. Shahrukh Khan ji अपनी हर गाड़ी का नंबर जीरो पाँच सौ पचपन लेते हैं।
हम्म।
आप चेक कर लो नेट के ऊपर, हर चीज है। अमिताभ बच्चन अपनी हर गाड़ी का नंबर डबल वन डबल वन लेते हैं। पता नहीं आपको पता है कि नहीं पता, दुबई में एक नंबर प्लेट अभी बिकी है डबल वन ट्रिपल वन, पांच बारी वन आ गया, सौ करोड़ की।
और तेरी।
चेक कर लो नेट पे,
और आप ये कहते हैं अगर सूटेबल नंबर है और आप उस गाड़ी को चला रहे हो तो वो और तरक्की देगा।
और तरक्की देगा। अब अगर आप पीले रंग की गाड़ी ले लेते हो, भाई साहब सफेद रंग की गाड़ी ले लेते हैं, बेड़ा गर्क हो जाएगा दोनों का।
सर अभी लिए, अभी लिया वाइट फॉर्च्यूनर अभी लिया।
अभी लिए।
देखो वो तो आपकी मर्जी है।
सर अब रेमेडी बताओ फटाफट से करना क्या है।
<laughs> देखो रेमेडी है, पर पहले सिद्धांत को समझो कि अगर तीन का दुश्मन छः है तो आपको वो नहीं लेना चाहिए था। अब आप चाहे ड्राइवर से चलवाओ, खुद मत चलाओ, ज़्यादातर अपने आप को कॉन्शियस मोड पे ले आओ।
अच्छा।
कार का एक पिरामिड आता है, वो उसके डैशबोर्ड पे आप लगाओ। कभी कोई नेगेटिव एनर्जी आ रही हो, कई बार किसी ने कोई उतारा करके फेंक दिया, किसी ने नींबू मिर्ची फेंक दी, आपकी गाड़ी उस पर निकल गई, तो कम से कम आपको डर वहम ना रहे, तो उतना वो पिरामिड एक लगा लो आप।
बाकी जितना हो सके आपको व्हाइट कलर से दूरी बनाए रखनी है, छः नंबर से दूरी बनाए रखनी है, इनको येलो कलर से दूरी बनाए रखनी है बस।
अच्छा।
यस, सिद्धांत को समझो बस, सिद्धांत समझ में आ जाएगा, अपने आप लाइफ में Numerology का आशीर्वाद आ जाएगा।
हाँ तो भाई आ, मैं जनता को बता दूं, सर से सर की इतनी देर तक बातें सुन के आपको अभी तक तो पता लग गया होगा कि कितना ज़रूरी है सिद्धांतों को समझना, और सिद्धांतों को समझने के लिए सर से जुड़ने के लिए और सर आ, से और ज़्यादा सीखने के लिए, सर से कंसल्ट करने के लिए जितनी भी रिक्वायर्ड डिटेल्स है वो हमारी डिस्क्रिप्शन में मेंशन्ड है। आप जाके सर को इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं और सर के यूट्यूब पे भी फॉलो कर सकते हैं। जितनी बातें सर ने यहाँ कही वो सब ऑन रिकॉर्ड है, टेस्टिमोनियल्स अवेलेबल है, आप जाकर पहले सुनिए और खुद बेसिक्स जो हमने हमारे पॉडकास्ट में बहुत वैल्यूएबल तरीके से हमने आज यहाँ पर सर्व करे उनको अप्लाई करके देखिए, फिर आपको उसके रिजल्ट मिलते हैं तो आप हमें भी बताइएगा ताकि हम सर को कन्वे कर सकें आपका मैसेज, या डायरेक्टली आप सर से बिल्कुल कंसल्ट कर सकते हैं। हम मिलेंगे आपसे नए एपिसोड के साथ।
जाने से पहले हम बता दें आपको, हमने अपनी मर्चेंडाइज के नए डिज़ाइन लॉन्च कर दिए हैं भाई, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट पे realhit store डॉट कॉम, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मौजूद है सर, आप भी चेक कर लेना एक बार, बढ़िया लगे तो ले लीजिए।
क्या बात है, क्या बात है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बिल्कुल मैं चेक करूंगा, मैं चेक करूंगा डियर।
तो चलो जी, मिलते हैं नए पॉडकास्ट में, टिल then bye bye,
जय गुरु जी टू ऑल,
जय
जय गुरु जी,
जय गुरु जी, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत
गुरु जी।
जय श्री राम।
बहुत धन्यवाद, जय श्री राम।
जय श्री राम।